चेतावनी यह वीडियो केवल मनोरंजन के उदेश से बनाया गया है, इसे गंभीरता से या वास्तविक्ता के प्रतिबिम के रूप में नहीं लिया जाना चाहिए, त्रिप्या इस वीडियो को सामधानी से देखें. जोकर का भूत पुरानी सरकस की इमारत एक जीरशीन विशाल इमारत की तरह शहर पर मंडरा रही थी, इसे वर्षों तक छोड़ दिया गया था, लेकिन अफवाहे बनी रही की इसमें एक जोकर के भूत का साया था. एक दिन किशोरों के एक समूव ने परित्यप्त सरकस का पता लगाने का फैसला किया, उन्होंने कहानिया सुनी थी, परंतु उन्होंने उन पर विश्वास नहीं किया, उन्होंने सोचा कि इस दरावनी पुरानी इमारत में एक रात बिताना मज़ेदार होगा. किशोर देर रात सरकस में पहुँचे, उन्होंने पीछे का दर्वाजा खोला और अंदर घुज गए, इमारत अंधेरी और धूल भरी थी, हवा फफूंदी की गंद से धनी थी किशोर सरकस में घूंगते रहे, खाली कमरों की खोज करते रहे, उन्हें पुरानी प्रदर्शन रिंग, ड्रेसिंग रूम और जानवरों के पिंजरे मिले, सब कुछ धूल की मोटी परत से धका हुआ था किशोर सरकस के पीछे एक बड़े कमरे में आये, यही पर जोकर अपने प्रदर्शन के लिए तैयार होते थे, पूरे कमरे में दर्पन लगे हुए थे, और श्रिंगार और पोशाकों से सजी एक लंबी मेज थी कमरे की जाच करते समय किशोर हस रहे थे और बाते कर रहे थी, लेकिन फिर लड़कियों में से एक रूप गई और हामफने लगी, वह एक दर्पन को घूर रही थी देखो उसने कहा, वहाँ कोई है अन्य किशोर दर्पन के चारों और एकत्र हो गए, उन्हें प्रतिविंग में एक आकरिती खड़ी दिखाई दी, यहाँ एक दिजूशक था जोकर लंबा और पतला था, उसकी त्वचा गोरी थी और उसके बाल लाल थे, उसने बैगी जोकर सूट पहना हुआ था और उसके चहरे पर एक उदास भुसकान विख्री हुई थी किशोरों ने अविश्वास से जोकर को देखा, उन्हें अपनी आँखों पर विश्वास नहीं हो रहा था यह भूत है, लड़कों में से एक फुस फुस आया विश्वास ने धीरे से अपना हाथ उठाया और किशोरों की ओर लहराया, किशोर डर के मारे जमे हुए थे अचानक जोकर हिल गया, वह शीशे से बाहर निकला और कमरे में चला गया किशोर चिलाते हुए भागे, उन्होंने भागने की कोशिश की, लेकिन दर्वाजे बंद थे जोकर ने सरकस के माध्यम से किशोरों का पीछा किया, वह पागलों की तरह हस रहा था किशोरों ने खुट को एक छोटे से ज्रेसिंग रूम में कैट कर लिया बाहर जोकर की हसी सुनकर वे दर के मारे एक साथ चिपक गए विदूशक ने दर्वाजा खोलने की कोशिश की, लेकिन वह बंद था उसने दर्वाजा खट-खटाया और किशोरों पर चिलाया किशोर भैभीत थे, उन्हें नहीं पता था कि क्या करना है अचानक एक जोरदार टक्कर थे, विदूशक ने दर्वाजा तोड़ दिया था किशोर चलाते होए भागे, जोकर ने पूरे सरकस में उनका पीछा किया किशोर प्रदर्शन रिंग में भागे, उनके पास जाने के लिए और कोई जगा नहीं थी विदूशक ने किशोरो को रिंग के मध्य में घेर लिया, वह हसा और ताली बजाई उन्होंने कहा, यहाँ खेलने का समय है किशोर भयभीत थे, वे जानते थे कि वे खत्रे में है जोकर ने अपनी जेब में हाथ डाला और चाकू निचाला, वह करूरता से मुस्क्राइब उन्होंने कहा, आईए देखे कि आपको यहाँ ट्रिक कैसी लगती है विदूशक ने चाकू उठाया और किशोरो पर जपना किशोर चिलाए और बितर-बितर हो गए विदूशक ने चाकू को बेथाशा घुमाते हुए प्रदर्शन रिंग के चारो और उनका पीछा किया किशोरो में से एक माइकल नाम का लड़का लड़ खडा कर गिर गया विदूशक ठीक उसके पीछे था माइकल ने अपनी आखे बंद कर ली और अंत का इंतजार करने लगा लेकिन अंत कभी नहीं आया माइकल ने आखे खोली और देखा कि जोकर वहां से जा चुका था उसने चारो और देखा और पाया कि अन्य किशोर भी सुरक्षित थे किशोर ब्रहमित और डरे हुए थे, उन्हें नहीं पता था कि अभी क्या हुआ था, अचानक उन्हें एक आवाज सुनाई दी, आवाज ने कहा, धन्यवाद, किशोरों ने इधर उधर देखा, लेकिन उन्हें कोई नजर नहीं आया, इसने कहा कि लड़कियों में से एक ने प क्यों बचाया, माइकल ने पूछा, विदूशक ने कहा, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि किसी और को चोट पहुँचे, मैं कोई दुष्ट भूट नहीं हूँ, मैं बस एक खोई हुई आत्मा हूँ, किशोरों को समझ नहीं आ रहा था कि क्या कहें, वे अभी भी डरे हुए थे, लेकिन वे जोकर की मदद के लिए आभारी भी थे, हम आपकी कैसे मदद कर सकते हैं, लड़कों में से एक ने पूछा, विदूशक ने कहा, आप मुझे शांती पाने में मदद कर सकते हैं, आप मुझे अगले जीवन में आगे बढ़ने में मदद कर सकते हैं, किशोरों को न उनकी कहानी सुनी और उनके जीवन के बारे में जाना। जोकर का नाम पोगो था, वहां कई वर्षों तक सरकस का जोकर रहा था, उसे अपनी नौकरी से प्यार था और उसने कई लोगों को खुशी दी थी। लेकिन फिर एक दिन पोगों के साथ एक दुखत दुरगटना हुई, उचे तार से गिरकर उसकी मौत हो गए। पोगों की आत्मा तभी से सरकस में फसी हुई थी, वहां अगले जीवन में आगे बढ़ने में असमर्थ था क्योंकि उसका ताम अधूरा था। किशोर पोगों को आगे बढ़ने में मदद करना चाहते थे, उन्होंने उससे पूछा कि शान्ती पाने के लिए उसे क्या करने की जरूरत है। पोगों ने कहा कि उन्हें एक आखरी शो करने की जरूरत है, उन्हें एक आखरी दर्शक को हंसाने की जरूरत थी। किशोर पोगो को एक शो प्रस्तुत करने में मदद करने के लिए सहमत हुए उन्होंने सरकस से कुछ पुरानी पोशाके और साथ सामान इकठा किया उन्हें एक कारेशील कैलियो भी मिला किशोरोंने प्रदर्शन रिंग में मंच तैयार किया किशोरोंने अपने दोस्तों और परिवार को शो में आमंत्रित किया उन्होंने शहर के लोगों को भी शो के बारे में बताया शो की राज सरकस खचाखच भरा हुआ था हर कोई भूट जोकर की वापसी देखने के लिए उत्सुक था पोगोंने मंच संभाला और भीड ने खुशी जताई उन्होंने एक मनोरंजक शो प्रस्तुत किया उन्होंने चुटकुले सुनाए बाजीगरी की और यहां तक की उन्होंने यूनी साइकल भी चलाई दर्शकोंने हंस्ते हुए पोगों की जैजैकार की वहां हिप था शोके बाद पोगोंने किशोरों को उनकी मदद के लिए धन्यवाद दिया उसने उनसे कहा कि वहां अन्ता परलोप में जाने के लिए तैयार है पोगो ने किशोरों को अलविदा कहा और वह हवा में गायब हो गया किशोरों को पता था कि पोगो अंता शान्त हो गया है उन्हें खुशी थी कि वे उसकी मदद करने में सक्षम थे गूतिया जोकर के आखरी शो के कुछ साल बाद पुरानी सरकस की इमारत को तोड़ दिया गया था लेकिन गूतिया जोकर पोगो की कहानी आज भी सुनाई जाती है कुछ लोगों का कहना है कि अगर आप रात के समय पुराने सरकस के मैदान में जाए तो आपको कोगो का भूट अपना शो करते हुए आज भी देखा जा सकता है और यदि आप भाग्यशानी हैं तो वहाँ आपको एक चुटकुला भी सुना सकता है नमस्कार यूट्यूब चानल वर्ल्स नेचर के दर्शको इस कहानी को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद अगर आपको यह कहानी पसंद आई है तो कृप्या इस यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें हम जल्द ही एक नई कहानी के साथ मिलेंगे तब तक ध्यान रखे और अलविदा